नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, इसको रात को दूध के साथ पीने से किसी भी उम्र में चाहे कैसी भी कमजोरी हो उसको जड़ से मिटा सकते हैं आप। दुबले व्यक्तियों के लिए ये तो वरदान के समान ही होता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको ऐसी औषध के बारे में बताएँगे कि जो शारीरिक कमजोरी को जड़ से मिटा देगी और दुबले व्यक्ति को बलवान बनाती है। इसे अतिबला या खरैटी के नाम से जाना जाता है। इसे हिंदी में खरैट, वरियार इत्यादि नामों से जाना जाता है। ये पौष्टिक गुणों से भरपूर है। ये आयुर्वेद में बाजीकरण के रूप में भी प्रयुक्त की जाती है। इसका प्रयोग शारीरिक दुर्बलता दूर करने के अलावा अन्य व्याधियों को भी दूर करने में किया जाता है। सामान्यतः ये गांव में खेतों के आसपास आसानी से मिल जाती है, लेकिन आपको न मिले तो आप इसे पंसारी की दुकान से खरीद सकते हैं। अतिबला या खरैटी के अद्भुत लाभों के बारे में अब जानते हैं हम। शरीर को शक्तिशाली बनाना। जी हाँ, शरीर में कम ताकत होने पर खरैटी के बीजों को पकाकर खाने से शरीर में ताकत बढ़ जाती है, या खरैटी की जड़ की छाल को पीसकर दूध में उबाल लें, इसमें घी मिलाकर पीने से शरीर में शक्ति का विकास होता है। श्वेत प्रदर, बाल की जड़ को पीसकर चूर्ण बनाकर शहद के साथ तीन ग्राम की मात्रा में दूध में मिलाकर के सेवन करने से श्वेत प्रदर में लाभ प्राप्त होता है। ये माता बहन की इस समस्या में संजीवनी बूटी की तरह काम करता है। बवासीर, अतिबला के पत्तों को पानी में उबालकर उसे अच्छी तरह से मिलाकर काढ़ा बना लें। इस काढ़े में उचित मात्रा में ताड़ का गुड़ मिलाकर पिएं, इससे बवासीर में लाभ होता है। प्रतिरोधक क्षमता, जी हाँ, अतिबला के बीज चार से आठ ग्राम सुबह शाम मिश्री मिले गर्म दूध के साथ खाने से कमजोरी को समाप्त करने में पूरा लाभ मिलता है। दस्त, जी हाँ, अतिबला के पत्तों को देशी घी में मिलाकर दिन में दो बार पीने से पित्त के उत्पन्न दस्त में लाभ होता है। मसूड़ों की सूजन, अतिबला के पत्तों का काढ़ा बनाकर प्रतिदिन तीन से चार बार कुल्ला करें। रोजाना प्रयोग करने से मसूड़ों की सूजन एवं मसूड़ों का ढीलापन खत्म हो जाता है। पेशाब का बार बार आना, खरेटी की जड़ की छाल का चूर्ण यदि चीनी के साथ सेवन करें तो पेशाब के बार बार आने की बीमारी से छुटकारा मिल जाता है। दुबलापन को भी ये दूर करता है। शारीरिक कमजोरी के लिए आधा चम्मच की मात्रा में इसकी जड़ का महीन पिसा हुआ चूर्ण सुबह शाम मीठे हल्के गर्म दूध के साथ लें और भोजन में दूध, चावल, खीर शामिल कर खाने से शरीर का दुबलापन दूर होता है, शरीर सुडौल बनता है, बल तथा ओज बढ़ता है। जीवन को निरोगी करने वाला चूर्ण है ये। नागबला, अतिबला, कौंच के शुद्ध छिलका रहित बीज, शतावर, तालमखाना और गोखरू, इन सबको बराबर वजन में लेकर कूट पीस छान कर महीन चूर्ण बना लेना है आपको।
और छन्नी से तीन चार बार छान लेना है ताकि यह द्रव्य अच्छी तरह से मिलकर एक जान हो जाए। यह चूर्ण एक एक चम्मच सुबह शाम या रात को सोते समय मिश्री मिले कुनकुने गर्म दूध के साथ पीने से बहुत बल और शक्ति की वृद्धि होती है। जीवन से हताश रोगी पुरुषों के लिए यह योग आयुर्वेद में वरदान के समान है। यह योग बना बनाया बाजार में आयुर्वेदिक दवा विक्रेता के यहाँ इसी गोक्षुरादि चूर्ण नाम से मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो देखा आप सभी ने कि ये एक औषधि किस प्रकार से आप सभी के लिए लाभकारी साबित हो सकती है यदि आप इसका सदुपयोग करते हैं तो। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।